नमस्ते दोस्तों, स्वागत है Reviews And Recipes By Rameshwari. मेरे यूट्यूब वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे amazon इन्फ्लुएंसर शॉप पर विजिट करें, मैंने रिकमेंड किए हुए amazon प्रोडक्ट्स को ऑर्डर करें। To read product reviews in English follow my blog www.productreviews.rameshwari.com। इस वीडियो में आप देखने वाले हैं amazon pantry प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। amazon pantry के द्वारा मैंने तीन पेंट्री आइटम्स ऑर्डर किए थे 12 दिसंबर को, और amazon ने अच्छी पैकेजिंग में और अच्छी कंडीशन में ये तीन पेंट्री आइटम्स मेरे घर पर डिलीवर किए हैं 15 दिसंबर को। लगभग चार दिनों के अंदर ये जो पेंट्री ऑर्डर है ये मेरे घर पर डिलीवर हुआ है। इन तीन पेंट्री आइटम्स में से एक आइटम है ariel matic 3 in 1 pods detergent, और इसी का रिव्यू आगे आप इस वीडियो में देखने वाले हैं। इन तीन पेंट्री आइटम्स के लिए मैंने amazon को पे किए हैं पाँच सौ ग्यारह रुपये। amazon पेंट्री ऑर्डर हम दो सौ रुपये तक प्लेस कर सकते हैं और छः सौ रुपये के ऊपर जब ऑर्डर होती है तभी डिलीवरी चार्जेस फ्री होते हैं। क्योंकि इन तीन आइटम्स का वैल्यू होता है पाँच सौ ग्यारह रुपये, तो इसके लिए मुझे छब्बीस रुपये का डिलीवरी चार्ज पे करना पड़ा है और उन्नीस रुपये तक का डिस्काउंट मिला है मुझे इस amazon पेंट्री ऑर्डर पर। स्टे फ्री रेगुलर पैड्स और amazon ब्रांड वेदा का पफ्ड राइस, इन दोनों प्रोडक्ट्स के रिव्यू वीडियोस मेरे चैनल पर पहले से ही अपलोडेड है। प्रोडक्ट रिव्यूज़ की प्लेलिस्ट में जाए और वो दो वीडियोस ज़रूर देखें डिटेल्स के लिए। ये है ariel matic 3 in 1 pods detergent, इसमें है 18 पॉड्स। ये ariel matic 3 in 1 pods जो है वो कपड़ों को साफ़ करते हैं, दाग निकालते हैं और सफ़ेद कपड़े जो होते हैं वो और ज़्यादा ब्राइट हो जाते हैं। ये एकदम नया प्रोडक्ट है और ये इंपोर्ट किया गया है जापान से। ये जो ariel matic 3 in 1 pods detergent है ये फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन और टॉप लोड वॉशिंग मशीन दोनों में इस्तेमाल किया जा सकता है। इस ariel matic 18 पॉड्स के बॉक्स पर इसकी एमआरपी दी गई है फोर हंड्रेड एंड थर्टी टू rupees और amazon पेंट्री प्राइस जो मैंने पे किया है इसके लिए वो है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो इस ariel matic 3 in 1 pods के इस बॉक्स पर मेरी सेविंग्स हो रही है थर्टी थ्री रुपीज़ की।
इन 18 ariel pods को सील पैकेट में दिया गया है और इस सील पैकेट को बॉक्स में रखा गया है। इस पैकेट पर उन्होंने मेंशन किया है कि हर इस्तेमाल के बाद जब आप पॉड्स इससे निकालेंगे तो बचे हुए जो पॉड्स हैं वो इसी तरह से सील पैक करके इसी डब्बे में रखने हैं। इन पॉड्स को आप ओपन में, खुले में नहीं रख सकते या फिर दूसरे किसी बॉक्स में रखने की भी ज़रूरत नहीं है। जो बचते हैं वो हमेशा इसी तरह से सील पैक करके इसी प्लास्टिक डब्बे में डाल के रखें। इन ariel pods को गीले हाथ से नहीं छूना है और इसे इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि आपकी जो फुली ऑटोमेटिक मशीन है उसमें पहले खाली टब में ये पॉड डाल के रखना है, उस पर लॉन्ड्री डालनी है और उसके बाद हमेशा की तरह आपका मशीन जो है शुरू करना है। इस पर जो प्लास्टिक का पैकिंग दिया गया है वो आपको काटने की या ओपन करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही इस पर लॉन्ड्री रखी जाएगी ये जो प्लास्टिक है ये अपने आप पानी के साथ डिटर्जेंट में पिघल जाएगा। ये जो ariel pods है ऐसे के ऐसे ही वॉशिंग मशीन टब में हमें रखने हैं। ये इस्तेमाल करने में बहुत ही आसान है और इसका फ़ायदा एक ये रहेगा कि हम बिना ज़रूरत के ज़्यादा डिटर्जेंट इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, तो डिटर्जेंट सही मात्रा में इस्तेमाल होगा। इस ariel पॉड को इस्तेमाल करने का सही तरीका ये है कि अगर मीडियम लोड है वॉशिंग मशीन में तो सिर्फ एक पॉड इस्तेमाल करना है और अगर फुल लोड है, हैवी लोड है तो दो पॉड्स इस्तेमाल करने हैं। यहाँ पर मैं आपको एक क्विक डेमो दिखाने वाली हूँ कि इन ariel pods को इस्तेमाल कैसे करना है। मेरा वॉशिंग मशीन है Whirlpool fully automatic washing machine. यहाँ पर मैं दो ariel pods को इस तरह से लग रहे, रख रही हूँ खाली टब में। मेरी लॉन्ड्री जो है वो फुल लोड है, इसकी वजह से मैं इन दो पॉड्स को इस्तेमाल कर रही हूँ। ये पहली बार है कि मैं Ariel three in one pods इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके लिए इस लॉन्ड्री में टॉवेल ज़्यादा है, हैवी है लोड, इसी के लिए मैंने दो पॉड्स का इस्तेमाल किया है। इन कपड़ों में ज़्यादा गंदगी नहीं है या फिर कोई दाग भी नहीं है। मुझे सिर्फ देखना है कि ये सफाई कैसे करता है और इसकी खुशबू खुशबू जो है वो कैसी है। इस प्रोडक्ट को जब मैंने सील पैक से बाहर निकाला तो पॉड्स की खुशबू जो है मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग लगी, सुपीरियर फ्रेगरेंस है, लेकिन देखना है ये कपड़ों पर टिक पाती है या नहीं। ariel pods पर लॉन्ड्री रखने के बाद मैंने मशीन को शुरू किया है और अब ये सोकिंग का प्रोसेस शुरू है जिसको मैंने बीच में ही स्टॉप किया है। मैं चेक कर रही हूँ पानी में डिटर्जेंट मिल गया है या नहीं, तो डिटर्जेंट जो है ariel पॉड में से आ, पानी में मिक्स हो गया है। पानी जो है वो अभी साबुन से भरा लग रहा है।
तो ये जो प्लास्टिक का कवर है वो आसानी से निकल गया है और अपने आप डिटर्जेंट जो है वो पानी के साथ कपड़ों में घुल गया है। ये आसानी से घुल जाता है और अब ये जो है कपड़े धोकर मशीन जो है वो बंद हो गया है। ये आफ्टर वॉश रिजल्ट्स मैं अब आपको दिखा रही हूँ। तो इन Ariel Matic three in one pods का रिव्यू देते हुए मैं यही कहूँगी, इस पॉड में झाग बिल्कुल भी नहीं आया है मशीन में। खुशबू बहुत अच्छी है लेकिन कपड़ों पर नहीं टिक पाई है। खुशबू में ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है, स्ट्रॉन्ग खुशबू नहीं है। एरियल लिक्विड डिटर्जेंट हम इस्तेमाल करते हैं, लगभग वैसी खुशबू है, थोड़ी देर टिक पाती है कपड़ों पर। लॉन्ड्री क्लीन हो गई है। सफ़ेद जो है वो ज़्यादा सफ़ेद लग रहे हैं। मैंने दाग पर इन्हें इस्तेमाल करके नहीं देखा है तो मुझे इसका कुछ आइडिया नहीं है। ariel pods जो है बहुत ही महंगे लगे मुझे, चार सौ रुपये में सिर्फ अठारह हम मीडियम लोड वॉश कर सकते हैं या फिर फुल लोड है तो सिर्फ नौ बार वॉश कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा नौ बार हम इस एक पैक को इस्तेमाल कर सकते हैं। एरियल लिक्विड डिटर्जेंट जो है वो दो सौ तीस के आसपास एक लीटर का प्राइस है। एक लीटर का लिक्विड डिटर्जेंट एक किलो पाउडर डिटर्जेंट के बराबर होता है। Ariel Matic three in one pods अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो एक नया प्रोडक्ट है ट्राई करने के लिए, कोई हर्ज नहीं है ट्राई करने के लिए। और amazon पेंट्री से जब हम इसे ऑर्डर करते हैं तब हम इस पर थर्टी थ्री रुपीज़ तक की सेविंग्स कर सकते हैं। नया आइडिया है, नई टेक्नोलॉजी है, इस्तेमाल करके ज़रूर देखें।
मेरे यूट्यूब वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे amazon इन्फ्लुएंसर शॉप पर विज़िट करें, मैंने रिकमेंड किए हुए amazon प्रोडक्ट्स को ऑर्डर करें। To read product reviews in English follow my blog W W W dot product reviews Rameshwari dot com.